नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes. दोस्तों, Line organization, organization क्या होता है, कितने प्रकार के होते हैं, line organization, line and staff organization and matrix organisations क्या हैं और कैसे यह ऑर्गेनाइजेशंस हमारे बिजनेस या किसी भी संस्थान के लिए उपयोगी होते हैं। तो आज हम जानेंगे एंटरप्रेन्योरशिप एंड मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट के अंदर Organization, Organization के Types एंड इसकी Advantages. तो आइए दोस्तों देखते हैं Organization. तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, जिससे आपको समस्त जानकारी बहुत सिंपल एंड सटीक भाषा में प्राप्त हो सके। तो दोस्तों Organization, सबसे पहले बात आती है Organization. Organization क्या है? Organization का मतलब कि जैसे कि आप बात करो कि आपका कोई भी इंस्टीट्यूट, जैसे कि आपका कॉलेज है, तो कॉलेज क्या है, एक Organization है। कॉलेज एक Organization है। जैसे आपका कॉलेज है तो कॉलेज आपका एक Organization है। अब कॉलेज में क्या होता है कि जो हमारा सिस्टम रन करता है आपके एजुकेशनल इंस्टीट्यूट का, उसमें क्या होता है कि सबसे पहले मैनेजमेंट होता है, मैनेजमेंट के बाद डायरेक्टर्स, डायरेक्टर्स के बाद एचओडीज एंड एचओडीज के बाद आपके टीचर्स होते हैं। तो organization means place where employees are assembled together and perform different duties and responsibilities. अब आप ध्यान देना, Organization मींस प्लेस, Organization का मतलब है स्थान जहां पे एम्प्लॉइज एक साथ इकट्ठा होते हैं और अपनी जो ड्यूटीज या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनको क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं। Which assign by owner means जो असाइन की जाती हैं किसके द्वारा, ऑनर्स के द्वारा। कि मान लो कि हमारा कॉलेज है, मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट ने असाइन कर दी रिस्पॉन्सिबिलिटी के आप डायरेक्टर्स हैं, इसके बाद आप एचओडीज हैं, अब एचओडीज के बाद आपको इस संस्थान को रन करना है, स्मूथली रन करना है और इसको ग्रो भी करना है। तो मींस असाइन कोई ऑनर होगा किसी भी कंपनी का। मान लो आपकी रिलायंस है, रिलायंस में हमारे अंबानी जी हैं जो कि अनिल अंबानी एंड मुकेश अंबानी, ये रिलायंस ग्रुप को रन करते हैं, तो ये क्या है, ऑनर है। लेकिन इसके नीचे लाखों एम्प्लॉय इनके हैं, तो जिसमें एम्प्लॉय के ऊपर इनके हेड भी होंगे, हेड के ऊपर और हेड भी होंगे। तो इसी प्रकार आपकी एक कंपनी है जो कि रन कर रही है, क्योंकि एक इंसान किसी भी Organization को रन नहीं कर सकता है।
तो which assign by owner and fulfil the organizational goal, means जो ऑर्गेनाइजेशनल गोल को पूरा कर सकें, उनके काम को, जो टास्क दिया गया है, जो ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको दी गई हैं, आप उसको सही तरीके से परफॉर्म करके कंप्लीट कर सकें। For example company, industries, educational institute etcetera. उदाहरण के लिए आप किसी भी संस्थान को, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट को ले लें, कोई इंडस्ट्री को ले लें या कोई कंपनी को ले लें, इन सब जगहों पे क्या है, ये सभी Organization है और इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस में सैकड़ों लोग वर्क करते हैं। लेकिन इन सैकड़ों लोगों के ऊपर जो कंपनी के ऑनर होते हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटी डिस्ट्रीब्यूट करते हैं कि सबसे पहले पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट का एक डायरेक्टर, जैसे आप, जैसे कि आप अपने कॉलेज की ही बात कर लें तो आपके कॉलेज में मैनेजमेंट क्या है, मैनेजमेंट ने असाइन किया एक डायरेक्टर, सबसे ऊपर डायरेक्टर को बिठाया, तो डायरेक्टर है, डायरेक्टर के नीचे एचओडीज हैं, ठीक। तो इसके अलावा आपके बहुत सारे एम्प्लॉय हैं, तो ये सब एक जगह असेंबल होते हैं, मींस इकट्ठा हो रहे हैं, और इकट्ठा होने के बाद जो इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो ड्यूटीज दी गई हैं, वो उनको सही तरीके से परफॉर्म करके अपने ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स या अपना जो टास्क है उसको कंप्लीट करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, Organization का मतलब है प्लेस या ऐसा स्थान जहां पे पीपल्स भी बोल सकते हैं, एम्प्लॉय की जगह हम पीपल्स, लोग या एम्प्लॉइज असेंबल टुगेदर, एक साथ इकट्ठा होते हैं एंड परफॉर्म करते हैं जो different duties and responsibilities. Now types of, types of organization. Organization कौन-कौन से टाइप के होते हैं? तो Types of organizations में कई प्रकार के Organization होते हैं, जिसमें आपका line organization, line and staff organization, matrix organization, project organization and functional organization. ये Organization के क्या हैं, प्रकार हैं। यहाँ पे फाइव Types of organization है, जिसमें से हम वन टू आई ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में जानेंगे, जैसे कि आपका line, line and staff organizations या मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशंस क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं। तो इससे आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी और आप अपने एग्जाम में इस क्वेश्चन का जो आंसर है बहुत सिंपल और सटीक तरीके से दे पाएंगे। तो सबसे पहले बात आती है Line organization की। Line organization का मतलब क्या है?
Line organization जो है यह एक सिंपल एंड ओल्ड organization है। मींस Line organization एक तो बहुत सिंपल है और दूसरा ये काफी पुराना ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम है। It is also known as scalar organization. इसको हम स्केलर organization के नाम से भी जानते हैं। इस प्रकार के organization में each employee reports directly to their immediate superior. Means के अब यहाँ पे आपका जो Line organization है ये आपके कॉलेज के ऊपर बिल्कुल सिंपल और सटीक बैठता है। मान लो कि यहाँ पे जो जीएम है, जीएम आपके कॉलेज के डायरेक्टर हैं, इसके बाद प्रोजेक्ट जो मैनेजर हैं वो आपके एचओडीज हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट्स हैं। एचओडीज के नीचे जो हैं वो सभी एम्प्लॉय हैं। तो इसमें क्या है, ये एक प्रकार का Line organization है कि लाइन में आपके हैं कम लोग हैं, लेकिन ये डायरेक्टली जो एम्प्लॉय है वो अपने हेड को सीधी रिपोर्ट करेगा, अपने ऊपर वाले, और हेड का काम है सीधा जनरल मैनेजर के लिए रिपोर्ट करना। तो जो भी ड्यूटीज जीएम के थ्रू असाइन की जाएँगी, जीएम मतलब डायरेक्टर्स के थ्रू एचओडीज के लिए जो भी टास्क या ड्यूटीज दी जाएँगी वो एचओडी कंप्लीट करवाएगा। अब कंप्लीट किससे करवाएगा? नीचे वाले स्टाफ से कंप्लीट करवाएगा, फैकल्टी से कंप्लीट करेगा, उनको गाइड करेगा। तो नीचे जो एम्प्लॉय है वो आपके स्टाफ हो गए, प्रोजेक्ट मैनेजर है मान लो वो आपका एचओडी है, और जीएम मीन्स आपके डायरेक्टर साहब हैं। तो line organization is a simplest and old organization. It is also known as scalar organization. In this type of organization each employee report directly to their immediate superior. Means इस प्रकार के संस्थान में या संगठन में प्रत्येक कर्मचारी सीधे रिपोर्ट करता है अपने सुपीरियर के लिए, जो उसके ऊपर बैठा हुआ है उसको रिपोर्ट करने की जवाबदारी होती है। Line organization ensure clear lines of authority. Means line organization ये सुनिश्चित करता है clear line of authority, minimize confusion and promote efficient communication. Means superior, जो आपका सुपीरियर है उसके लिए प्रत्येक एम्प्लॉय क्या है रिपोर्ट करता है। Line and organization clear lines of authority, minimize confusion. इससे क्या होता है कि क्लियर लाइन ऑफ अथॉरिटी की होती है सीधा, जिससे एक तो कंफ्यूजन दूर होता है, क्योंकि बीच में बहुत सारे लोग हैं कि भैया उसने क्या कहा था मुझे तो पता ही नहीं।
मेरे को मालूम नहीं है सामने वाले ने क्या वर्क असाइन किया। तो ये ऐसा नहीं है क्योंकि लिमिटेड लोग हैं, सीधा जीएम से प्रोजेक्ट मैनेजर और प्रोजेक्ट मैनेजर से एम्प्लॉय जुड़ा हुआ है। तो एम्प्लॉय डायरेक्टली अपने सुपीरियर के लिए, अपने हेड के लिए रिपोर्ट करेगा और हेड सीधा जीएम को रिपोर्ट सबमिट करेगा। तो इससे एक तो कंफ्यूजन कम होता है, प्रमोट इफिशियंट कम्युनिकेशन। इसके बाद Line organization में जो कम्युनिकेशन है, आदान प्रदान, इसको क्या होता है, प्रमोट्स करते हैं। तो Line organization में आपको ध्यान रखना है, एक लाइन के रूप में आपका एक ऊपर बैठा हुआ है, उसके बाद दो एचओडीज हैं मान लो प्रोजेक्ट मैनेजर, इसके बाद सीधा आपका एम्प्लॉय आते हैं जो डायरेक्ट अपने किसके लिए, सुपीरियर के लिए रिपोर्ट करते हैं। अब इसके फायदे क्या हैं, इसकी जो Advantages हैं, क्लियर चेन ऑफ कमांड। इस प्रकार के Organization में जो कमांड होती है वो डायरेक्ट होती है कि सीधा हम भाई अपने हेड को रिपोर्ट कर रहे हैं या सीधे हम अपने जीएम को रिपोर्ट कर रहे हैं। रैपिड डिसीजन मेकिंग, इसमें जो डिसीजन है वो फास्ट हो जाता है क्योंकि हमको दस लोग से नहीं पूछना, सिर्फ एक से पूछना है, क्योंकि हम डायरेक्ट अपने बॉस को रिपोर्ट कर रहे हैं या हेड को रिपोर्ट कर रहे हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर को एम्प्लॉय सीधे रिपोर्ट कर रहा है अपने सुपीरियर को। तो इसमें डिसीजन लेने में आसानी होती है क्योंकि जहां दस लोग इन्वॉल्व होंगे तो जब तक दस लोगों की सहमति नहीं होगी तब तक आप कोई भी डिसीजन पे नहीं पहुंचेंगे। लेकिन यहाँ पे आपका सीधा एक ही है कि आपको अपने प्रोजेक्ट मैनेजर को, एम्प्लॉय को बताना है, वो सीधा डिसीजन लेने के लिए बॉस से बात करके सीधा डिसीजन दे देगा। अकाउंटेबिलिटी, अकाउंटेबिलिटी मतलब इसमें एक क्लियर असाइन होता है कि भाई आपका पर्टिकुलर ये काम है और आपको इतने दिन के अंदर करके देना है। तो ये भी स्पेसिफाई होती है accountability. Effective communication, line organization में जो कम्युनिकेशन है वो इफेक्टिवली कम्युनिकेशन होता है और सीधे हम बात कर सकते हैं और सीधे जो आपने बात की आपके इसमें कोई भी बीच में डिस्टरबेंस या कंफ्यूजन नहीं होगा। सिंप्लिसिटी एंड क्लियरिटी मीन्स जो हमारा Organization है लाइन, इसमें एक तो सिंप्लिसिटी होती है और एक क्लियरिटी होती है। सीधी सीधी बात है भैया, ये प्रोडक्ट खराब हो रहा है, ये काम का नहीं है, मशीन में कुछ प्रॉब्लम है, मशीन को बंद कर दो, रिपेयर कराओ, फिर कंटिन्यू अपना प्रोडक्शन स्टार्ट करो। तो कोई भी आजकल बिजनेस जितने भी रन होते हैं वो एक सिस्टम के तरह तरीके से रन होते हैं और प्रॉपर सिस्टमेटिक रन करना पड़ता है, अदरवाइज बिजनेस सक्सेस नहीं होता है। सिक्स है well suited for small organization. जो Line organization है एक किसी भी छोटे संस्थान के लिए, छोटे Organization के लिए काफी उपयोगी होता है। अब हम बात करें, सेकंड है आपका Line & Staff organization. अब यहां पे दो हो गए कि Line organization में जनरल मैनेजर के नीचे प्रोजेक्ट मैनेजर था और उसके बाद सीधे एम्प्लॉय थे।
अब बात आती है Line & Staff, मतलब Line organization में अब हम बीच में एक स्टाफ को भी घुसा देंगे एम्प्लॉय के जस्ट ऊपर। तो जो Line & Staff organization है, it is a modified version of the line organization या improved version of the line organization. Line organization का ही मॉडिफाइड वर्जन जो होता है वो Line & Staff organization होता है। In this organization the functional specialist are added in the line, means उस लाइन में जीएम, प्रोजेक्ट मैनेजर और एम्प्लॉइज के बीच, एम्प्लॉय के पहले प्रोजेक्ट मैनेजर के बाद हम इसमें किसको ऐड कर देंगे, स्पेशलिस्ट के लिए ऐड कर देंगे। स्पेशलिस्ट कौन होगा, स्टाफ होगा। कोई एक ऐसे एक्सपर्टीज को लगा देंगे कि यदि एम्प्लॉइज को कोई दिक्कत होती है और प्रोजेक्ट मैनेजर छुट्टी पे है तो कम से कम वो उनसे एडवाइस तो ले सकते, कम्युनिकेशन तो कर सकते। ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि भैया एचओडी छुट्टी पे है तो अब पूरा डिपार्टमेंट किसके पास जाए प्रॉब्लम बताने, कोई दिक्कत आ रही है तो कैसे काम करेगा, तो ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या है, एक एक्सपर्टीज को ऐड कर दिया जाता है। The staff is for assisting, जो एक्सपर्टीज है, फंक्शनल स्पेशलिस्ट है, वो एक स्टाफ है, और staff is for assisting means के किसके लिए, assisting the line members in achieving the target effectively. वो स्टाफ लाइन में जो मेंबर हैं आपके, उनको असिस्ट करता है कि जो टारगेट दिया गया है वो टारगेट समय पे अचीव कर लें और सही तरीके से प्राप्त कर लें। तो इसको बोलते हैं दोस्तों Line & Staff organization, जिसमें लाइन में एक अतिरिक्त स्टाफ को ऐड कर दिया जाता है जो एक स्पेशलिस्ट होता है, और यह जो लाइन के मेंबर्स होते हैं जैसे कि एम्प्लॉय हैं जितने, इनको असिस्ट करने के लिए, जैसे कि हम बोलते हैं सुपरवाइजर, सुपरविजन करता रहेगा। इसके फायदे क्या हैं? Allow greater focus on core responsibility, एक इससे एक अधिक हमारा अटेंशन होता है किस पे, जो हमारी मेन या कोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं उस पे हम ज्यादा फोकस कर पाते हैं। Provides expertise to occupational task, इसमें एक्सपर्टीज ऑक्यूपेशनल टास्क में क्या होता है, कोई भी कम्युनिकेशन या कोई भी जानकारी है उसको दे सकता है। Encourage independence in the work place, work place पे एक तो स्वतंत्र रूप से हम काम कर सकते हैं, और जो हमारा स्पेशलिस्ट या स्टाफ होता है लाइन में बीच में, वो हमें क्या करता है, स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए इनकरेज करता है, मीन्स मोटिवेट करता है।
तो these are the some advantages of line and staff organization. अब इसमें एक मैट्रिक्स Organization है आपके सिलेबस में, तीन प्रकार के हमने ऑर्गेनाइजेशंस देखे आपके सिलेबस में मैंने, जिसमें लाइन, Line & Staff और मैट्रिक्स। तो मैट्रिक्स में हम एक आपको छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देते हैं। मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशंस वो होता है जिसके नीचे मोर देन वन Organization होते हैं, एक से ज्यादा, मीन्स एक से ज्यादा कोर डिपार्टमेंट होते हैं। मान लो कि एक आपका हेड ऑफिस है, हेड ऑफिस के बाद तीन सब ऑफिस बना दिए, उसके बाद दो ऑफिस बना दिए, फिर इसके बाद और एम्प्लॉय आ गए। तो it is a combination of more than one organization. एक से अधिक Organization को कंबाइन करके जो Organization बनाते हैं उसको हम मैट्रिक्स Organization बोलते हैं। उसके भी बहुत सारे फायदे होते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.